Hello guys, my name is Pawan Nagar and you are watching TCML। And आज का जो हमारा एमसीक्यू है वो आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। I hope आपने क्वेश्चन सोल्व कर लिया होगा एंड इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। एंड देखिए अब हम आते हैं इस क्वेश्चन के डिटेल एक्सप्लेनेशन के ऊपर। और देखिए इसके लिए आपको हमारे थ्री Chart की जरूरत पड़ेगी। This is our pleura chart, this is our pericardium chart, this is our peritoneal chart, peritoneum chart. Okay, and इन तीनों Chart का डिटेल वीडियो लिंक कहाँ मिलेगा आपको, इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर। एंड अब हम आते हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन के ऊपर। और देखिए जब आपने ये वाला क्वेश्चन सोल्व किया होगा ना, तो आपके दिमाग में एक बात ज़रूर आई होगी कि सर इस क्वेश्चन के अंदर सेवन ऑप्शन क्यों है। तो देखिए सेवन ऑप्शन देने का मतलब यूँ है कि हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे सेवन टर्म्स, और वो सेवन टर्म क्या है उन सेवन ऑप्शंस के अंदर है। एंड इन सेवन ऑप्शंस के अंदर एक वर्ड सभी में कॉमन है और वो क्या है, सेंटेसिस। ओके, एंड अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि सेंटेसिस का मतलब क्या होता है, एस्पिरेशन ऑफ फ्लूइड या बोल दीजिए सर्जिकल पंक्चर। एंड देखिए ये पंक्चर वही है, मतलब कि आपके साइकिल की जो ट्यूब है वो पंक्चर हो जाती है ना। एंड साइकिल की ट्यूब पंक्चर क्यों हुई, क्योंकि कोई पॉइंटेड सी चीज़ हमारे ट्यूब के अंदर चली गई होगी जिससे हमारी ट्यूब पंक्चर हो गई और पूरी हवा बाहर निकल गई। तो यहाँ पर भी वही पंक्चर है। एंड ऑफ कोर्स हमें भी यहाँ पर कोई पॉइंटेड सी चीज़ लेनी पड़ेगी पंक्चर करने के लिए। तो हमने यहाँ पर क्या लिया, इंजेक्शन लिया। एंड अब आप खुद सोचिए कि यार इस इंजेक्शन का काम क्या होता है, या तो हम कोई चीज़ अंदर डालते हैं या फिर इससे कोई चीज़ का हम करते हैं एस्पिरेशन। तो हमने वही लिखा है, सेंटेसिस का मतलब क्या होता है, एस्पिरेशन ऑफ फ्लूइड। एंड जो सेवन टर्म आपने ऑप्शन में देखे थे उन टर्म का नाम हमने कैसे दिया है, फ्लूइड के एस्पिरेशन के बेस पे। मतलब कि अगर हम फ्लूइड का एस्पिरेशन कर रहे हैं प्लूरल कैविटी से तो हम क्या बोलेंगे, Thoracocentesis. आपको भी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। अगर हमने फ्लूइड का एस्पिरेशन Peritoneum कैविटी से किया तो हम क्या बोलेंगे, पैरासेंटेसिस। अगर हमने फ्लूइड का एस्पिरेशन पेरिकार्डियल कैविटी से किया तो हम क्या बोलेंगे, पेरिकार्डियोसेंटेसिस। एंड अगर हमने फ्लूइड का एस्पिरेशन एमनियोटिक फ्लूइड सेक से किया तो हम क्या बोलेंगे उसे, Amniocentesis. अगर हमने फ्लूइड का एस्पिरेशन अम्बिलिकल कॉर्ड से किया तो उसे हम क्या बोलेंगे, Cordocentesis. एंड देखिए Cordocentesis का एक और नाम है जिसे हम बोलते हैं PUBS, percutaneous umbilical cord blood sampling. And अगर हम इस इंजेक्शन से फ्लूइड का एस्पिरेशन अगर रेट्रोयूटेराइन पाउच या बोल दीजिए पाउच ऑफ डगलस से करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, Culdocentesis. And last and final, अगर हम इस इंजेक्शन से फ्लूइड का एस्पिरेशन करते हैं कहाँ से, जॉइंट कैविटी से, तो उसे हमने क्या बोल दिया, आर्थोसेंटेसिस। ओके, I hope आप समझ रहे होंगे कि सेंटेसिस का मतलब क्या होता है कि हमने इंजेक्शन डाल के अंदर का जो फ्लूइड है, कैविटी का जो फ्लूइड है वो बाहर निकाल दिया, किसके लिए, एग्जामिनेशन के लिए। एंड फिर उससे हम डायग्नोसिस बनाएंगे कि इस बंदे को कौन से डिजीज़ हो सकती हैं। एंड मैंने ईच टर्म के नीचे उसका क्लिनिकल भी लिख रखा है कि in the case of pleural effusion हम क्या करते हैं, Thoracocentesis करते हैं। प्लूरल इफ्यूजन मतलब कि हमारा जो प्लूरल फ्लूइड है वो कुछ ज़्यादा ही बन गया। देखिए आप आइए हमारे Pleura के Chart के ऊपर, this is pleural cavity, pleura chart.
<coughs> यहाँ पर मैंने बताया था कि प्लूरल कैविटी के अंदर अगर excess fluid accumulate in pleural cavity हो गया तो हम क्या करेंगे, Thoracocentesis करेंगे। एंड मैंने यहाँ बताया भी था कि Thoracocentesis कैसे करते हैं, fluid aspiration from pleural cavity. Okay, as it is वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे है Peritoneum पे। यहाँ पे क्या थी, पेरिटोनियल कैविटी। एंड वही अगर फ्लूइड कुछ ज़्यादा ही बन गया, Peritoneum कैविटी के अंदर का जो फ्लूइड है वो ज़्यादा ही बन गया, तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं असाइटिस। असाइटिस बोल दीजिए या बोल दीजिए पेरी पेरिटोनियल इफ्यूजन। यहाँ पे क्या था, प्लूरल इफ्यूजन। यहाँ पे क्या है, पेरिटोनियल इफ्यूजन या बोल दीजिए असाइटिस। एंड अगर हमें इस फ्लूइड को बाहर निकालना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पैरासेंटेसिस। I hope आप समझ रहे होंगे। एज it is यही कॉन्सेप्ट कहाँ लगेगा, Pericardium पे लगेगा। एंड देखिए आपने अगर एक और चीज़ नोटिस की हो तो मैं इन तीनों पॉइंट को, Pleura वाले पॉइंट को, Pericardium वाले पॉइंट को और Peritoneum वाले पॉइंट को एक साथ बोल रहा हूँ। वह क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए इन तीनों स्ट्रक्चर्स में Pleura, Pericardium, Peritoneum, इन तीनों में काफ़ी ज़्यादा सिमिलरिटी है। एंड देखिए इन तीनों की हमने एक कॉमन वीडियो भी अपलोड कर रखी है कि इन तीनों Chart के अंदर कितनी ज़्यादा सिमिलरिटी है। एंड इन तीनों की जो कॉमन वीडियो है उसका वीडियो लिंक आपको कहाँ मिलेगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर। ओके, एंड अब हम आते हैं हमारे बचे हुए पॉइंट के ऊपर। तो देखिए मैंने नंबर फोर, फाइव, सिक्स, सेवन इन चारों पॉइंट के नीचे इनके क्लिनिकल लिख रखे हैं कि हम Amniocentesis कब करते हैं, प्री नेटल डायग्नोसिस के लिए। एंड ऑफ कोर्स जो नंबर चार, पाँच और छः है ना, Amniocentesis, Cordocentesis, Culdocentesis, आप इन तीनों को मेनली कहाँ पढ़ोगे, MBBS फाइनल ईयर के अंदर, और वहाँ पर भी कहाँ पढ़ोगे, ओप्स के अंदर। ओके, एंड जो पांचवा वाला है इसे भी हम कहाँ करते हैं, Cordocentesis को, इसे हम करते हैं प्री नेटल डायग्नोसिस के अंदर। प्री नेटल डायग्नोसिस का मतलब क्या है कि यार कोई लेडी प्रेग्नेंट है और उसके यूट्रस के अंदर कोई बेबी है, तो हमें उस बेबी के अंदर डिजीज़ को देखना है कि इस बेबी के अंदर कोई जेनेटिक एबनॉर्मलिटी तो नहीं है, कोई जेनेटिक डिजीज़ तो नहीं है। तो ये चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, प्री नेटल डायग्नोसिस। एंड आपने ये पढ़ा भी होगा यार ट्वेल्थ में Amniocentesis. ओके, एंड Culdocentesis, इसके लिए मैंने नीचे लिख रखा है कि इसे हम कब करते हैं, जब हमें सस्पेक्ट हो कि इस लेडी को पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज हो सकती है या फिर रप्चर एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो सकती है। देखिए Culdocentesis, इसका जो रिलेशन है ना वो किससे है, Peritoneum से, क्योंकि ऑफकोर्स अगर हमारा एक्टोपिक प्रेगनेंसी है वो रप्चर हो गई तो हमारे Peritoneum की जो कैविटी होती है, इस कैविटी के अंदर जो फ्लूइड होता है उसके अंदर क्या आ जाएगा, ब्लड आ जाएगा। एंड अगर Peritoneum कैविटी के अंदर जो फ्लूइड है उसके अंदर ब्लड आ गया तो हमें ऑफकोर्स तो हमें ऑफकोर्स क्या करना पड़ेगा, उस फ्लूइड का करना पड़ेगा एग्जामिनेशन कि उस फ्लूइड के अंदर ब्लड है या नहीं है। मतलब मैं बात क्या कर रहा हूँ, हीमोपेरिटोनियम। हीमोपेरिटोनियम में मैं किसकी बात कर रहा हूँ, रप्चर्ड एक्टोपिक प्रेगनेंसी। मैंने बोला ना यार कि अगर एक्टोपिक प्रेगनेंसी रप्चर हो जाती है तो Peritoneum कैविटी के अंदर फ्लूइड ब्लड आ जाएगा। अगर ब्लड आ गया तो क्या बोल दिया, हीमोपेरिटोनियम। एंड वही in the case of haemoperitoneum हमें Peritoneum कैविटी के अंदर का जो फ्लूइड है उसे क्या करना पड़ेगा, एग्जामिनेशन करना पड़ेगा। और वो कैसे करेंगे, इंजेक्शन डाला कैविटी के अंदर, फ्लूइड निकाला, एंड then फिर हम क्या करेंगे, उस फ्लूइड का कंपोजिशन देखेंगे कि इसके अंदर ब्लड है या नहीं है। अगर Peritoneum कैविटी के फ्लूइड के अंदर ब्लड है तो हम क्या सस्पेक्ट करेंगे, एक्टोपिक प्रेगनेंसी रप्चर हो गई।
या फिर हम PID pelvic inflammatory disease, of course इसका भी वही कॉन्सेप्ट है कि Peritoneum कैविटी के अंदर का जो फ्लूइड है उसका कंपोजिशन चेंज हो जाएगा, क्योंकि ऑफ कोर्स PID के अंदर क्या होता है, of course infection, pelvic inflammatory disease infection हो गया तो ऑफ कोर्स कैविटी का जो फ्लूइड है उसका कंपोजिशन चेंज हो जाएगा। एंड अब हम आते हैं लास्ट एंड फाइनल पॉइंट यानी कि आर्थोसेंटेसिस। तो वही इंजेक्शन डाला जॉइंट कैविटी के अंदर एंड जॉइंट कैविटी का जो फ्लूइड है उसे बाहर निकाला, यानी कि साइनोवियल फ्लूइड हमने बाहर निकाल लिया एंड उसका एग्जामिनेशन किया। And in the case of arthritis जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड का कंपोजिशन है वो चेंज हो जाता है, तो ऑफकोर्स हम आर्थराइटिस में क्या करेंगे, आर्थोसेंटेसिस करवाएंगे कि कंपोजिशन चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, या फिर बोल दीजिए आर्थराइटिस है कि कोई और डिजीज़ है। ओके, और देखिए मैंने इन सेवन पॉइंट के जो क्लिनिकल बताए हैं वो ओनली एक एक दो दो क्लिनिकल ही बताए हैं, और भी क्लिनिकल हो सकते हैं। ओके, एंड आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो यहीं पे फिनिश होता है। एंड अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू के ऊपर।